हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है तनवीर और आप देखने हैं नर्डी सेम तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप पाइथन को विंडोस 11 में इंस्टॉल कर सकते हैं तो वीडियो काफी इंफर्मेटिव होने वाली है So don't skip any step while watching the वीडियो तो friends हमें python को इंस्टॉल करने की लिए सबसे पहले अपने ब्राउजर को open कर लेना है मैं यहाँ पर chrome browser का use कर रहा हूँ आपके cb browser का use कर सकते हैं तो अब हमें यहाँ पर सबसे पहले google को open कर लेना है और जाना है सर्च बार में और यहाँ पे हमें टाइप करना है Python Download ज़र हमें इंटरप्रेस करना है तो यहाँ पे हमें सबसे पहले Python की official website का link मिलेगा हमें इस पे click करना है जिससे हमारे यहाँ पे Python का official webpage open हो जाएगा और यहाँ पे दोस्तों आपको homepage पे Windows के लिए Python को download करने का option मिलता है और अगर आपको Python Linux और Mac के लिए download करना है तो आपको वो भी option यहाँ पे मिल जाता है तो यहाँ पे हमें download करने का option download के अंदर भी मिलता है आप देख सकते हैं यहाँ पे Python का एक button हमें मिलता है जो की बिल्कुल free है software और यह open source है तो हमें Python को install करने के लिए सबसे पहले इससे download करना है तो हमें इस पे click करना है तो यहाँ पे हमारा Python download होना start हो गया है आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें थोड़ा wait करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा Python download हो जुका है तो हमें इस पे right click करना है और open button पे click कर देना है तो यहाँ पे हमारे सामने एक install Python का एक window open हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं install now का option मिलता है आपको यहाँ पे customize installation का option मिलता है और यहाँ पर हमें दो option और मिलते हैं use admin privileges when installing तो मैं इसे check mark कर दूँगा और मैंने यहाँ पर add python.exe को भी check mark कर दिया है और यहाँ पर हम customize installation करने वाले हैं जिसमें हमें location and feature को choose करने का option मिलता है तो हमें customize installation करने के लिए इस पर click करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर optional features का एक section open हो गया है यहाँ से हम optional features को unmark और mark कर सकते हैं select और unselect रह सकते हैं और यहाँ पर आप इसकी details को पढ़ सकते हैं तो आपको next button पर click करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको advanced option मिलते हैं like install python 3.12 for all users तो अगर आपको python को सभी users के लिए जो भी इस computer में जतने भी account है उसके लिए install करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर check mark कर देना है और यहाँ पर हमें customize install location का भी option मिलता है आप यहाँ से अपने python की location जहाँ पर भी आप install करना चाहते हैं यहाँ पर browse button पर क्लिक करके change कर सकते हैं तो आपको यहाँ पर install button पर क्लिक करना है जिससे यहाँ पर हमारा setup run हो जाएगा तो हमें यहाँ पर थोड़ा wait करना है जब तक कि यह setup complete होता है तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा setup successfully complete हो गया है तो मैं इसे close कर लूँगा और अब हम यहाँ पर start menu को open करेंगे और यहाँ पर हम type करेंगे cmd तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा command prompt open हो गया है अब हम यहाँ पर python के version को check करेंगे तो यहाँ पर मैंने लिखा python hyphen hyphen version then मैंने यहाँ पर जैसे इंटर्प्रेस किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे python का version आ गया है और यहाँ पर हम type करेंगे py then मैंने यहाँ पर interact किया तो यहाँ पर भी हमारे python की कुछ information आ गई है तो अब हम यहाँ पर कुछ print करके भी देख लेते हैं तो मैंने यहाँ पर type किया print bracket के अंदर मैंने यहाँ पर अपने channel का नाम type किया और यहाँ पर मैंने bracket को close किया और interface किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर print हो गया है तो अब हम इसे close कर लेंगे और python को open करेंगे तो हमें जाना है start menu में और type करना है id l e तो हमें इस पर click करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा python open हो गया है तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले अपने first program को type करेंगे तो मैं यहाँ पर type करूंगा print और यहाँ पर मैंने एक space दिया और bracket के अंदर मैंने यहाँ पर कर दिया अपने channel का नाम और bracket close किया और इंटर्वेस किया तो आप देख सकते हैं यह perfectly work कर रहा है और अब हमें इसे save करने के लिए file menu में जाना है और यहाँ पर हमें save का option मिल जाता है तो दोस्तों इस तरह से हम Windows 11 में python को install कर सकते हैं So friends, I hope की वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को like करें, share करें और अगर आपका कोई question है तो आप comment box में लिख सकते हैं और channel को subscribe करना ना भूलें क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी useful videos लेके आता रहता हूँ